जब अल्ट्रा वेजटो को पता चलता है कि यूनिवर्स में एक और गौड घूम रहा है तो अल्ट्रा वेजटो उसे धून्धने के लिए निकल जाता है। उस गौड को ढूनने समय अल्ट्रा वेजटो को पता चलता है कि उस गौड को अल्ट्रा गोजेटा कहा जाता है अल्ट्रा वेजटोर एक गोड किला है जिसने सारे युनिवर्सस के गौड्स को मार दिया है अब सिर्फ एक गौड है जिसे अल्ट्रा वेजटोर कहा जाता है अल्ट्रा वेजटोर एक इवल और डाक टाइप का गौड है इसकी ताकत की कोई सीमा नहीं है अल्ट्रो वेजटोर ने सूपर शेन्रॉन और ओम्नी किंग को हरा दिया है अल्ट्रो वेजटोर अल्ट्रा गोजटा को धून्धने के लिए एक से दूसरी यूनिवर्स में जाता है लेकिन बहुत धून्धने के बाद अल्ट्रा गोजटा नहीं मिलता इसलिए अल्ट्रा वेजटो अपने यूनिवर्स में लोट जाता है अपने यूनिवर्स में लोटने पर अल्ट्रा वेजटो को एक न्यू की महसूस होती है उसकी की पाउर बहुत ज़्यादा थी वेजटो समझ जाता है कि ये वही गौड है जिसे वो ढूंधने गया है वेजटो उसकी ओर जाता है उसे मारने के लिए दूसरी और अल्ट्रा गोजेटा भी वेजटो की एनरगी को महसूस कर लेता है गोजेटा भी वेजटो की और बढ़ता है अब वो दोनों एक दूसरे के सामने आ जाते हैं गोजेटा बोलता है कि तुम ही हो जिसने सारे गौड को मारा है वेजटो कहता है हाँ और अब तुम्हारी बारी है वेजटो गोजेटा पर जान लेवा हमला कर देता है लेकिन गोज गोजेटा वह से गायब हो जाता है क्योंकि यदि-स जगह पर यह दोनों लड़ाई करते तो लोग मारे Rais어 आचीक क्युक्योड यसे कई मतलब नहीं था चांए कोई मरे या जी अब वह जोटे कापी झॉचा करता वेजटर किसी भी गोड को जिनदा नहीं देखना चाहता था वेजटर एक सण की गोड है जो किसी को भी आसानी से मार देता थिता नियू घंट कर देता है जिस्से क्रेशा जो आसाना रड़ सके उस ग्यालक्सी में वेजटो की पावर कम हो गई थी क्योंकि वो ग्यालक्सी को गोजटा ने बनाई थी फिर गोजटा और वेजटो की लड़ाई होती है उस वजह से दुनिया में एक भूकम बार्ड जैसी चीजे मुनी लगी और लोग मरने लगे बहुत देर तक उन दोनों की ल करता है और वेजटो वाह से दूर चला जाता है